हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का YR Di Rasoi में। आज मैं बनाने जा रही हूँ मसालेदार arbi ki sabji. इसको अगर आपने एक बार बना लिया तो आप लिक्विड जो पतली अरबी बनती है उसको खाना बिल्कुल भूल जाएंगे। हर बार आप मांग मांग के यही वाली मसाले वाली अरबी खाएंगे, क्योंकि ये मसाले वाली अरबी जो है मेरी रेसिपी सब लोगों से बिल्कुल अलग है। एक बार आप इसको ट्राई ज़रूर करना, ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे पूड़ी पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अरबी में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है जब हम अरबी को छीलते हैं तो ये बहुत ज़्यादा लिसलिसी होती है, इसलिए आज जो मेरा तरीका है इस तरीके से आपको अरबी को छीलने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। चलिए तो शुरू करते हैं अरबी बनाना। उससे पहले अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है। arbi ki sabji बनाने के लिए मैंने ली है एक किलो अरबी और इनको अच्छे से धो लिया है। आपको ध्यान रखना है अरबी आपको गोला लेनी है और सेम साइज़ की लेनी है, कहीं से पतली कहीं से मोटी अरबी नहीं लेनी है। मैंने इस अरबी को प्रेशर कुकर में डाला है और इसमें मैं पानी डालकर इसका ढक्कन लगाकर इसको बस एक सीटी आने पर इसको बंद कर देना है। बस एक सीटी में ही अरबी उबल जाती है, लेकिन जो इसका प्रेशर है उसको हमें नहीं निकालना है। इसका प्रेशर निकल गया है। अब सारी अरबी को मैं निकाल लूँगी। देखो अरबी एकदम गर्म है तो इनको पाँच मिनट के लिए मैं रख दूँगी। पाँच मिनट बाद सारी ही अरबी को छील लेना है। सारी अरबी छिल गई हैं। आप चाहें तो इन अरबी को गोल गोल भी कट कर सकते हैं या फिर लंबा लंबा भी कट कर सकते हैं। मैंने अरबी को इस तरीके से दो पीसेस, जो मोटी है थोड़ा उसके चार पीसेस कर लिए हैं। अब मैंने लिए हैं दो प्याज बड़े बड़े, उनको कट कर लिया है और लहसुन, जो अदरक है इसको मैं कद्दूकस करूंगी। लहसुन प्याज का मैंने पेस्ट बना लिया है और अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब लेनी है एक कढ़ाई, कढ़ाई में डालना है ऑयल। ऑयल थोड़ा arbi ki sabji के लिए एक्स्ट्रा लेना है। इतने मेरा ऑयल गर्म हो रहा है, इतने में कुछ मसाले लूँगी। एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच राई और ये मैंने धनिए को कूट कर लिया है। एक चम्मच मैं यहाँ ले रही हूँ अजवाइन और दो लाल मिर्च साबुत को मैंने इस तरीके से तोड़ लिया है। कढ़ाई में ऑयल गर्म हो गया है और इस तरीके से कढ़ाई पर कोटिंग कर दो ऑयल की, जिससे कि अरबी हमारी चिपके ना। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें जाएंगे ये जो मैंने मसाले लिए हैं, सबसे पहले मैं इसमें ये डाल दूँगी और मीडियम गैस के फ्लेम पर इनको अच्छे से भून लेना है। जैसे ये मसाले भुन जाएं तो ये जो लहसुन और प्याज का पेस्ट है इसको भी मैं इसमें डाल दूंगी और इसको भी चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर भूनना है। मसाला कच्चा नहीं रहना चाहिए, अगर मसाला कच्चा रहता है तो टेस्ट बिगड़ जाता है सब्जी का। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हींग। हींग थोड़ी एक्स्ट्रा आपको डालनी है क्योंकि अरबी थोड़ा ना गैस बनाती है, तो इसलिए हींग थोड़ी ज़्यादा रहेगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब थोड़ा सा जब ये भुन जाए तो मैंने अदरक को जो कद्दूकस करके लिया था उसको इसमें डालकर उसको भी अच्छे से भून लेना है। जब तक ये मसाला अच्छे से भुन रहा है तब तक हम लेंगे एक कटोरी और उसमें कुछ मसाले तैयार करेंगे। सबसे पहले मैं डालूंगी थोड़ा सा red Chilli Powder थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर इसलिए प्रयोग कर रही हूँ कि सब्जी का जो कलर है वो अच्छा है। थोड़ा सा haldi Powder और थोड़ा सा धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी नमक। नमक आपको अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डालना है और थोड़ा सा इसमें डालना है गरम मसाला। इन सबको डालने के बाद गुनगुना पानी लेना है और गुनगुने पानी के साथ इसका पेस्ट बना लेना है। देखो अच्छे से इसको घुमाते हुए इसका पेस्ट बना लेना है क्योंकि जो मसाले हैं ये अच्छे से फूल जाते हैं। अब देखो उधर दूसरी तरफ हमारा जो मसाला है वो अच्छे से भुन गया है। देखो ऑयल भी इससे सेपरेट होने लगा है। अब जो हम हमने ये पेस्ट बनाया था, इस पेस्ट को इसमें डाल देंगे। कटोरी को अच्छे से धोकर भी इसमें डाल दिया है मैंने। इसको भी मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेना है। इसको भी तब तक ही भूनना है जब तक कि ये मसाला अपना ऑयल सेपरेट ना कर दे। जैसे ही इससे ऑयल सेपरेट होने लगे तो जो हमने उबली हुई अरबी को कट करके रखा था उन सभी को इसमें डाल देंगे। अरबी को डालने के बाद इसके साथ उनको करना है अच्छे से मिक्स, जिससे कि मसाला हर एक अरबी पर कोटिंग हो जाए। बिल्कुल अच्छे से आपको इसको उछालते हुए मिक्स करना है और इस तरीके से करना है कि नीचे से इसको ऊपर लाना है। अगर आप उल्टा सीधा करेंगे तो ये जो अरबी हैं उबली हुई हैं तो ये टूटने लगेंगी। बस आपको ध्यान रखना है कि अरबी टूटनी नहीं चाहिए। मसाला मिक्स हो गया है। अब इसमें मैं डालूँगी एक नींबू का रस। नींबू का रस डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब नींबू का रस डालने के बाद भी इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। अब मैंने रोस्ट की है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी सबसे मस्ट होती है arbi ki sabji में। अब बस इस कसूरी मेथी को डालने के बाद इसको भी अच्छे से मिक्स करना है और हमारी सब्जी बनकर तैयार है। एकदम लाजवाब सब्जी बनी है। पूड़ी पराठा किसी के भी साथ इसको आप सर्व कर सकते हैं। चाहें तो आप इसे लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। बच्चों को, बड़ों को, सबको ये अरबी बहुत ही पसंद आने वाली है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। Bye bye.